नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं यूनिवर्सिटी व कॉलेज के जो बीए, बीएससी, बीकॉम व बीएससी एजी के जो छात्र हैं उनके कोर्स में एक और नया जो सब्जेक्ट ऐड हुआ है जिसकी इस बार परीक्षा होगी नई शिक्षा नीति के हिसाब से। उस सब्जेक्ट का या फिर उस क्वेश्चन पेपर का जो नाम है वो है आहार पोषक एवं स्वच्छता। इसके पहले मैंने इसके वीडियो में मैंने आप लोगों को जानकारी भी दी थी जिसका नाम है, जिसका इंग्लिश में नाम है food nutrition and hygiene. तो ये भी अनिवार्य प्रश्न पत्र है, तीन सब्जेक्ट के अलावा इस सब्जेक्ट का भी पेपर आप लोगों को इस बार अनिवार्य कर दिया गया, देना ही होगा। तो उसी से जुड़े मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को ध्यान से समझिएगा क्योंकि ये बीए, बीएससी, बीकॉम और बीएससी एजी तीनों छात्रों के लिए कंपलसरी यानी एक ही सब्जेक्ट है, इसका पेपर आप लोगों को देना होगा। और इस पेपर का जो क्वेश्चन पेपर है वो ओएमआर सीट पे एग्जाम होगा, सारे क्वेश्चन बहुविकल्पी आएंगे। तो उसी से जो जुड़े टॉप लेवल के क्वेश्चन आप लोगों को हम आप बताने वाले हैं। तो टॉपिक यानी कि यूनिट में डिवाइड है, तो यूनिट है न्यूट्रिशन माइक्रो एंड माइक्रो, इससे जुड़े क्वेश्चन हम आपको बताने वाले हैं टॉप लेवल के। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए, काफ़ी मदद मिलेगी, काफ़ी क्वेश्चन आपको जो बताने वाले हैं आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे जब भी आपका एग्जाम होगा, ठीक है। तो ये अनिवार्य सब्जेक्ट है, इसको जरूर ध्यान दीजिएगा। तो कौन पहला क्वेश्चन है कि कौन सा पोषक तत्व का प्रकार है, आपको ऑप्शन मिल जाएंगे, इसमें बताना है। नंबर एक है स्थूल पोषक तत्व, और दो नंबर है सूक्ष्म पोषक तत्व, और तीन नंबर है, तीन नंबर टाइप करने में थोड़ा मिस हो गया क्योंकि यहाँ पर ए बी दिया हुआ था, तो मैंने एक दो तीन चार में इसको डिवाइड कर दिया, यानी एक दो तीन चार में काउंट में मैंने लिया है। तो बहुत लोग ए बी सी डी में लेते हैं, लेकिन मैंने इसको वन टू थ्री फोर में लिया है। तो यहाँ पर होना चाहिए तो चार नौ जो लिखा है, यहाँ पर होना चाहिए एक और दो होना चाहिए था, एक और दो दोनों। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो हो जाएगा हो जाएगा तीन नंबर, यानी कि कौन सा पोषक तत्व का प्रकार है वो है स्थूल पोषक तत्व और सूक्ष्म तो पोषक तत्व। तो ये दो हैं वो पोषक तत्व के प्रकार, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा तीन नंबर, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इन निम्न में से, ध्यान दीजिएगा, निम्न में से कौन सा स्थूल पोषक तत्व है। ध्यान दीजिएगा, स्थूल पोषक तत्व कौन है। नंबर एक है कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट, और दूसरा है वसारे, और तीन नंबर है प्रोटीन, और ये सभी, यानी कि चार ऑप्शन तो दिए गए हैं, ठीक है। इनमें से आप लोगों को बताना कौन सा स्थूल पोषक तत्व है। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ये सभी, यानी स्थूल पोषक तत्व के जो संबंधित है वो कार्बोहाइड्रेट भी है, वसा भी है, प्रोटीन भी है, इसलिए राइट आंसर हम क्लिक करेंगे चार नंबर पे, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा सूक्ष्म पोषक तत्व है। ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन सारे आप लोगों के जनरल नॉलेज से, जो कंपटीशन के छात्र हैं उनको पता ही होगा, ये सारे क्वेश्चन उन्हें से जुड़े हैं, ठीक है। हालांकि ये अनिवार्य सब्जेक्ट है तो एग्जाम देना ही पड़ेगा, तो याद रखना है क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा सूक्ष्म पोषक तत्व है। ऑप्शन एक मिल जाएगा मिनरल्स, और दो नंबर है कार्बोहाइड्रेट, और तीन नंबर है वसा, और चार नंबर है ये सभी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि तीन नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, मिनरल्स, ठीक है, मिनरल्स, ए नंबर ध्यान दीजिएगा, सूक्ष्म पोषक जो है तत्व वो है मिनरल्स इनमें से, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि आर डी ए विस्तारित रूप है, यानी कि आर डी का पूरा फुल फॉर्म नाम क्या है। तो ये जो ऑप्शन दिए गए इनमें से कौन सा राइट है आप लोगों को मैं पढ़ के सुनाता हूँ। पहला है रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंसेंस, और दो नंबर है रिकमेंडेड डेली एक्टिविटी, और तीन नंबर है रूरल डाइटरी, ठीक है, अलाउंसेंस, और चार नंबर यहाँ पर नीचे है लिखा है रिकमेंडेड डाइट फॉर, ठीक है, अडल्ट्स, ठीक है। तो इन जो चार ऑप्शन हो जाएंगे इसमें से जो आर डी ए का पूरा नाम या विस्तारित रूप फुल नाम जो है वो है ऑप्शन नंबर एक, ठीक है, यानी कि एक नंबर राइट आंसर हो जाएगा रिकमेंडेड, ठीक है, रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंसेंस, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये पहला राइट आंसर हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भोजन में ऊर्जा का प्रमुख साधन है, ध्यान दीजिएगा, जो भोजन आप लोग करते हैं इसमें प्रमुख साधन कौन सा है, ठीक है, याद रखिएगा। तो ऑप्शन मिल जाएगा कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, खनिज लवण, विटामिन। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, पांच नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, एक नंबर, कार्बोहाइड्रेट प्रमुख साधन है, ठीक है, भोजन में ऊर्जा का जो प्रमुख साधन है वो कार्बोहाइड्रेट है, याद रखिएगा, ये एक नंबर राइट आंसर, ठीक है, क्लिक करेंगे। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगे वो आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, जिससे आपको पढ़ने में बाद में आसानी होगी, ठीक है। छह नंबर क्वेश्चन है कि शरीर के निर्माण, विकास एवं वृद्धि में मुख्य योगदान होता है वसा का, कार्बोहाइड्रेट का, प्रोटीन रस का, ठीक है, प्रोटीन का, और चार नंबर है विटामिनों का। टाइप करने में कुछ वर्ड मिस्टेक हो चुके हैं या फिर हो जाए तो आप लोग उसे गलत मत समझिएगा, टाइप करने में एक दो वर्ड ऐसे वैसे इधर उधर हो जाते हैं, टाइप करने में मिसवर्ड हो जाते हैं। तो यहाँ पर जैसे विटामिन होना चाहिए तो विटामिन लिखा, तो आप लोग ये समझिएगा गलत टाइप कर दिए, वो टाइप ही हो जाते हैं गलती से, ठीक है, जल्दी जल्दी में। तो ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा प्रोटीन का, ध्यान दीजिएगा, प्रोटीन का शरीर के निर्माण का विकास एवं वृद्धि के मुख्य योगदान जो है वो प्रोटीन के है, तीन नंबर राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है, प्रोटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है सात नंबर कि प्रोटीन प्राप्ति का मुख्य, ध्यान दीजिएगा, प्रोटीन प्राप्ति का मुख्य वनस्पतिजन्य स्रोत है सब्जियां, फल, सोयाबीन, दालें, सलाद। तो प्रोटीन प्राप्ति का मुख्य जो वनस्पति सजन्य स्रोत है वो है सोयाबीन एवं दालें, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सेलेक्ट करेंगे हम तीन, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कार्बोहाइड्रेट की प्राप्ति मुख्य रूप से होती है मांस से, अंडों से, खाद्यान्न एवं शर्करा से, और नेक्स्ट ऑप्शन है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, कार्बोहाइड्रेट की जो प्राप्ति होती है मुख्य रूप से जो होती है वो खाद्यान्नों एवं शर्करा से होती है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर, याद रखिएगा। कार्बो, ठीक है, का, कार्बोहाइड्रेट की जो प्राप्ति होती है वो खाद्यान्नों एवं शर्करा से होती है, ठीक है, टॉप लेवल का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है, टॉप लेवल का क्वेश्चन ये भी है। विटामिन सी, Vitamin D, vitamin A, vitamin E. तो जो विटामिन जल में घुलनशील है, ठीक है, जो विटामिन में घुलनशील है उस विटामिन का नाम है विटामिन सी। याद रखिएगा विटामिन सी घुलनशील है, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर सेलेक्ट करेंगे ए, ठीक है, एक नंबर विटामिन सी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि अनाज के अंकुर में भोजन का कौन सा तत्व पाया जाता है। टॉप लेवल का क्वेश्चन ये भी है। एक नंबर है खनिज लवण, दो नंबर है विटामिन बी और तीन नंबर विटामिन, ठीक है, प्रोटीन, सॉरी तीन नंबर प्रोटीन और चार नंबर है कार्बोज। तो खान खा, अनाज के अंकुर में भोजन का कौन सा तत्व जो पाया जाता है, ठीक है, अनाज के अंकुर में भोजन का कौन सा तत्व पाया जाता है, उसका जो नाम है वो है विटामिन बी। याद रखिएगा vitamin B. Okay, right answer दो नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जनरली है, आपको ऐसे भी याद रखना चाहिए। विटामिन ए की कमी से जो रोग होता है वो आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए अगर आप लोगों को इसका राइट आंसर मालूम है, ठीक है। बहुत जनरली क्वेश्चन आप लोग फिलहाल कमेंट में बताइएगा इस आंसर का, एक आध दो क्वेश्चन का आंसर आप लोग भी कमेंट में बताया करिए, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन को आपको ऊपर डिपेंड करते हैं, आप लोग बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है। खुजली होती है, रतौंधी होती है, अतिसार होता है, या फिर दंत, ठीक है, दंत में पीड़ा होती है, ठीक है, यानी कि दंत में, दांत में, ठीक है। तो वो आप लोग समझ लीजिएगा। क्वेश्चन राइट आंसर कमेंट में आप लोग बताइए इसका। लिखा है कि विटामिन सी पाया जाता है केले में, आंवले में, अंकुरित अनाजों में, गेहूं में। तो इन ऑप्शनों में से जो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, बारह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा विटामिन सी जो अत्यधिक पाया जाता है वो आंवले में पाया जाता है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा दो नंबर, याद रखिएगा दो नंबर आंवले में, ठीक है, विटामिन सी पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? टिटनेस, मलेरिया, घेंघा, rabies. Most important question iodine यानी, ठीक है, नमक, नमक, ठीक है, आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो ऑप्शन आपको दे दिए गए हैं, इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आयोडीन की कमी से घेंघा रोग होता है, याद रखिएगा घेंघा रोग होता है आयोडीन की कमी से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वसा में घुलनशील विटामिन है, यानी कि वसा में कौन सा विटामिन जो घुलनशील है, घुल जाती है? Vitamin B, vitamin C, vitamin A, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, चौदह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा विटामिन ए, ध्यान रखिएगा तीन नंबर राइट आंसर हो जाएगा विटामिन ए है वो वसा में घुलनशील है, याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तीन नंबर राइट आंसर हो जाएगा विटामिन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विटामिन ए सर्वाधिक आवश्यक है हड्डियों के लिए, मांसपेशियों के लिए, आंखों के लिए, ठीक है, रक्त के निर्माण के लिए। तो ऑप्शन आपको दे दिए गए हैं तीन और चार। तो इस क्वेश्चन का तो राइट आंसर हो जाएगा विटामिन ए सर्वाधिक जो पाया जाता है वो पाया जाता, ठीक है, आवश्यक है, यानी कि सबसे ज़्यादा जो आवश्यक है विटामिन ए वो आंखों के लिए आवश्यक है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सेलेक्ट करेंगे तीन नंबर, याद रखिएगा, ठीक है, आंखों के लिए है। अगला क्वेश्चन है कि किस विटामिन की कमी के कारण शरीर से रक्त बहने की दशा, ठीक है, रक्त बहने की दशा में धक्का बनने की क्रिया मंद हो जाती है। तो वो विटामिन का आप लोगों का ऑप्शन दिए गए vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin K. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सोलह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो विटामिन के की कमी से, ठीक है, थक्का बनने लगता है, ठीक है, तो इसलिए राइट आंसर हम सेलेक्ट करेंगे चार नंबर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रिकेटी रोजरी किस रोग का लक्षण है? ठीक है, अस्थि विकृति का। दूसरा नंबर है अस्टियोमिलिसिया का, और तीन नंबर है पैलाग्रा का, और नेक्स्ट ऑप्शन है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जो रिकेटी रोजरी जो रोग है उसका जो लक्षण है, ठीक है, वो दिखता है। सत्रह नंबर जो क्वेश्चन है वो अस्थि विकृति, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर। रेक जो रिकेटी रोजरी है वो अस्थि जो विकृति है इस रोग लक्षण इसका है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, इसका लक्षण है, ध्यान दीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, रिकेटी खेजरी किस रोग का लक्षण है, अस्थि विकृति का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? विटामिन, अब ध्यान दीजिएगा विटामिन सी की बात हो रही है, जो विटामिन सी की कमी से जो रोग होता है उसको आप लोगों को जानना बहुत ही जरूरी है। विटामिन सी की कमी से जो रोग होता होता है, याद रखिएगा, ये आंसर इसका हो जाएगा तीन नंबर, ठीक है, ध्यान दीजिएगा स्क्रबी, ठीक है, स्क्रबी, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कार्बो, ठीक है, सॉरी, कार्बोहाइड्रेट किन तत्व से मिलकर बना होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। लिखा है नंबर एक पे कार्बन हाइड्रोजन, बी, दो नंबर है नाइट्रोजन ऑक्सीजन, तीन नंबर है कार्बन हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन, और चार नंबर नाइट्रोजन कार्बन। तो जो का, कार्बोहाइड्रेट होता है वो जो तत्व बन मिलकर बना होता है वो किन किन तत्वों से मिलकर बना होता है उसका जो नाम है मैं आपको बता दूं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा, कार्बन, ठीक है, हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन, ठीक है, इन तीनों तत्वों से मिलकर बना होता है, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट। इसलिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा तीन नंबर, याद रखिएगा, ठीक है, तीन नंबर, ओके। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि एक किलो, ठीक है, एक किलो एक ग्राम लिखा, सॉरी, एक ग्राम प्रोटीन में कितनी एनर्जी मिलती है? एक ग्राम प्रोटीन में कितनी एनर्जी मिलती है? तो आपको ऑप्शन दे दिए गए हैं 4.1 कैल्शियम और, और नेक्स्ट ऑप्शन है 2.7 और 4.8, 2.6। तो एक ग्राम प्रोटीन में जो एनर्जी मिलती है याद रखिएगा 4.1 के सी एल, ठीक है, के सी एल। तो ये याद रखना है आप लोगों को, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में इसके आने के ज़्यादा चांसेस हैं, तो याद रख लेगा 4.1, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट में कितनी ऊर्जा मिलती है? 4.1 के सी एल और 4.1 के सी, दो सेम हो गए हैं, गलती से टाइप हो गया तो यहाँ पर आप लोग दूसरा कुछ ले लीजिएगा, ठीक है, टाइप करने में थोड़ा मिस हो गया तो 4.2 ले लीजिएगा, 3 ले लीजिएगा, कुछ भी है। अगला है कि 4.8 के सी एल और 10 नंबर यानी कि 4 नंबर है 10 के सी एल। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट में ऊर्जा जो मिलती है वो 4.1 के सी एल मिलती है, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए नंबर, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कार्बो कार्बोहाइड्रेट प्राप्त के प्रमुख स्रोत हैं, यानी कि कार्बोहाइड्रेट को प्राप्त करने के लिए क्या प्रमुख स्रोत है, यानी कि बोलते नहीं लोग कि कोई मतलब कि विटामिन ई की कमी हो गई तो उसमें क्या खाया जाए, फिर क्या कैसे हो, तो उसी तरह से बताया रहा है कि कार्बोहाइड्रेट की प्राप्त करने के लिए, यानी कि उसको लेने के लिए उसकी कमी है तो क्या उसके प्रमुख स्रोत हैं। तो आपसे मिल जाएगा शक्कर, गुड़, सकन, शकरकंद, उपयुक्त में से सभी। तो इन इन ऑप्शनों में से जो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उपयुक्त में से सभी। कार्बोहाइड्रेट प्राप्त करने के लिए आप शक्कर भी ले सकते हैं, गुड़ भी ले सकते हैं, शक्कर भी, ये प्रमुख स्रोत हैं, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट प्राप्त करने के। अगला क्वेश्चन है कि एक जटिल कार्बोज है, ध्यान दीजिएगा, एक जटिल कार्बोज है। नंबर एक है सेलुलोज, ठीक है, सेल्यूलोज, और दो नंबर है ग्लाइकोजन, और थ्री तीन नंबर है पेक्टन, ठीक है, पेक्टिन, और फोर नंबर है स्टार्च। तो पेक्टिन, स्टार्च, ठीक है, ग्लाइकोजन और सेलुलोज। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सेल्यूलोज, ठीक है, एक जटिल कार्बोज है सेल्यूलोज, ठीक है, सेल्यूलोज। राइट आंसर सेलेक्ट करेंगे ए नंबर, ओके, एक नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कार्बोहाइड्रेट की कमी से कौन सा, यानी कि क्या होता है। नंबर एक आपको मिल जाएगा मोटापा बढ़ता है, चर्बी बढ़ती है, स्फूर्ति रहती है, कमजोरी आती है। तो ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं, कार्बोहाइड्रेट की जो कमी हो जाती है तब इंसान को जो होती है वो कमजोरी महसूस होती है, यानी कि कमजोरी आ जाती है, ठीक, कार्बोहाइड्रेट की कमी से, ठीक है, कमजोरी आ जाती है, याद रखिएगा, कार्बोहाइड्रेट की कमी से कमजोरी आती है। और इसके जो लक्षण हैं आप लोगों को मैंने बताए हैं। कार्बोहाइड्रेट प्राप्त करने के लिए आप लोगों को शक्कर खाना है, गुड़ लेना है, शकरकंद है, तो ये प्रमुख स्रोत हैं, आप लोग ये ले सकते हैं, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट की पूर्ति करने के लिए, प्राप्त करने के लिए। और इसकी जो कमी हो जाती है तो आपको कमजोरी महसूस होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सभी स्तनधारियों के दूध में उपस्थित रहता है, यानी कि जो भी जहाँ से भी आप लोग, आप एग्जाम्पल के लिए आप समझ समझ लीजिए, जैसे कि भैंस होती है, बकरी होती है, और भी जो भी स्तनधारी यानी कि जहाँ पे दूध जो जानवर देते हैं, ठीक है, तो सभी स्तनधारियों के दूध में उपस्थित रहता है। आ, क्या उपस्थित रहता है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएंगे स्टार्च, हेक्साटीन, सॉरी हेक्साट्रीन, और तीन तीन नंबर है लैकेज, और फोर नंबर है पेक्टन, ठीक है, पेक्टिन, पेक्टिन। तो इन ऑप्शन में से जो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा जो सभी स्तनधारियों के दूध में जो उपस्थित होता है वो होता है लैक्टोज। ध्यान दीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये आपको आप लोगों को जनरली भी याद रखना चाहिए, ठीक है, लैक्टोज उपस्थित रहता है। तो यहाँ पर टाइप करने में थोड़ा मिस हो गया, तो मैं आप लोगों को सही सलाह दे रहा हूँ वहाँ पर, या यहाँ पर तीन नंबर पे ये लैक्टोज नहीं होता है, यहाँ पर होता है लैक्टोज, ऐसे लिखा जाता है। ध्यान रखिएगा, आपका एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए तो कन्फ्यूज मत होइए, कन्फ्यूज मत होइएगा, लैक्टोज, टोज, लैक्टोज, ठीक है, जा है लैक्टोज, ओके। तो लैक्टोज बढ़ेंगे, राइट आंसर ये हो जाएगा लैक्टोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सरलतम शर्करा होती है ग्लूकोज, सुक्रोज, मल्टोज, लैक्टोज। तो सरलतम जो शर्करा होती है वो होती है छः, छब्बीस नंबर जो क्वेश्चन है उसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ग्लूकोज। सरलतम शर्करा जो होती है वो ग्लूकोज होती है, राइट आंसर सेलेक्ट करेंगे ए नंबर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पैक्टिन पाया जाता है दूध में, घी में, और ऑप्शन आपको मिल जाएंगे दाल चावल में, पके हुए फलों में। तो पैक जो पैक्टिन है वो पाया जाता है, ठीक है, या ध्यान रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा पके हुए फलों में पाया जाता है पैक्टिन, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सेलेक्ट करेंगे हम चार नंबर, पके हुए फलों में पाया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कार्बोहाइड्रेट को शर्करा इकाइयों की दृष्टि से कितने वर्गों में विभाजित किया जाता है? दो, तीन, चार, पाँच। तो कार्बोहाइड्रेट को शर्करा इकाइयों की दृष्टि से जो विभाजित किया जाता है उनकी जो संख्या है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा उनकी जो संख्या है वो आप लोगों को याद रखनी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उनकी जो संख्या वो तीन है, ठीक है, दो नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कार्बोहाइड्रेट्स, ठीक है, निम्न में से कार्बोहाइड्रेट्स प्राप्ति का प्रमुख साधन नहीं है, दूध, चीनी, गुड़, शहद। तो इनमें से जिनमें नहीं पाया जाता है कार्बोहाइड्रेट, जो प्रमुख साधन नहीं है वो है आप लोग को याद रखना है दूध। अभी आपने ऊपर मैंने आप लोगों को बताया मीठा जितना भी हो सके, चीनी, गुड़, शहद दूध में प्रमुख साधन नहीं, याद रखिएगा दूध। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कार्बोहाइड्रेट्स प्राप्ति के साधन है आलू, अरबी, जिमीकंद, और ऑप्शन मिल जाएगा उक्त में से सभी। तो निम्न में से कार्बोहाइड्रेट्स प्राप्त करने के बहुत साधन होते हैं, मैंने अभी आप लोगों को ऊपर जो बताया था वहाँ पर प्रमुख स्रोत स्रोत मैंने आप लोगों को बताया था, ठीक है, वहाँ पर मैंने गुड़, शकरकंद और ये सब मैंने शक्कर आप लोगों को बताया, लेकिन निम्न में से कार्बोहाइड्रेट प्राप्त करने के साधन जो है वो आप लोग प्राप्त कर सकते हैं। जो ऑप्शन दिए गए हैं आलू, अरबी, जिमीकंद और उपयुक्त में से सभी, इनमें जो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन का वो हो जाएगा क्या, उपयुक्त में से सभी। जिमीकंद से आप लोग साधन, इसकी प्राप्ति के साधन है, आलू भी है, अरबी है, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पके हुए मीठे फल, ध्यान दीजिएगा, पके हुए मीठे फल, शहद, शकरकंद, गन्ना, सलजम आदि कौन सी शर्करा के साधन है? ग्लूकोज, ठीक है, गैलेक्टोज, डाइसेक्राइड्स और फोर नंबर है सुक्रोम। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो आप लोग ध्यान दीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा ग्लूकोज, ठीक है, पके हुए मीठे फल, शहद, शकरकंद, गन्ना, सलजम आदि जो हैं कौन सी शर्करा के साधन है? ग्लूकोज शर्करा के साधन है, ठीक है, याद रखिएगा, ए नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कार्बोहाइड्रेट्स का प्रमुख कार्य क्या है? शरीर की रोग निरोधक शक्ति बढ़ाना, शरीर में चिकनाई उत्पन्न करना, अस्थायी, ठीक है, अस्थियों को मजबूत करना, चार नंबर शरीर में ऊर्जा एवं शक्ति उत्पन्न करना। तो कार्बोहाइड्रेट्स का जो प्रमुख कार्य होता है वो होता है इनमें से शरीर में ऊर्जा एवं शक्ति उत्पन्न करना, याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप लेवल का क्वेश्चन है। कार्बोहाइड्रेट्स का जो प्रमुख कार्य होता है वो शरीर में एनर्जी एवं, ठीक है, पावर, शक्ति, ठीक है, शरीर में ऊर्जा एवं शक्ति उत्पन्न करना। तो याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आज की इस वीडियो में मैंने पूरे के पूरे 32 क्वेश्चन इंक्लूड किए थे, जो कि आप सभी के किससे रिलेटेड थे, जो नया सब्जेक्ट ऐड हुआ है, यानी कि नया जो आप लोगों का अनिवार्य प्रश्न पत्र है इस बार, आहार पोषक एवं स्वच्छता, food nutrition and hygiene. तो ये क्वेश्चन आप लोग लट लीजिएगा, और भी क्वेश्चन हम आपको प्रोवाइड करेंगे, पूरी तैयारी कराएंगे, बस चैनल से जुड़े रहिएगा। कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव, कौन से सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चाहिए, कमेंट में आप लोग बताइए। Telegram से भी जुड़ जाइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद।